मैं सब्सक्राइब कर लिए तो सब्सक्राइब कर लिए ताकि इस तरह का जो भी वीडियो में डालू तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहा है तो तो आगे पढ़ते हैं आज का क्लास काट करते हैं एलजेब्रिक एक्स्रेशन परना है इसमें बहुत सब्सक्राइब करेंगे देखते हैं, सबको continue करेंगे इसमें, तो देखिए, algebraic expression कहते किसको है, इसको definition हम देखें, सब्सक्राइब पहला, इसको define कैसे करें, algebraic expression, समझते कि algebra होता जा है, मालगी कोई भी ऐसा expression हो, जिसमें variables हो, तिक, variables क्याने का मतलब, मालग को लिखा हो है, 2x plus 3y minus 6, तिक, ये expression है, ज और किस चीज से combine किया है, equation को, plus का इस्तमाल करके, और minus का इस्तमाल करके, ठीक है, और multiply है, 2 के साथ x multiply है, तिक, ये 6 क्या है, एक constant है, ठीक है, 6 क्या है, ये constant, देखें, क्यो constant है, हम से constant क्यों होता है, constant ऐसे number को क्यों होते है, जिसका value change होने वाला नहीं है, इसे देखिए, अब 6 को किसी भी equation में लिखिए, तो 6 ही रहने वाला है, अब यहां जो आपके साथ x लगा हुए, हमांगे, x के जगा 1 डाल जाले है, तो एक कितना हो जागा, 2 बढ़ जाएगा, यदि हम इसी x के जगा 2 डाल लें, तो कितना हो जागा, x को को जाएगा, मतलब जो x के वाल स का वेल्यों फिक्स नहीं है, जो चेंज को रहा है, इस कारण से एक कुले टर्म को हम क्या करेंगे, वालेबल तर्म, उस तरह वाल का था तर्म को भी डिया करें, तो तो यहां बन करें, आपको लिखिए, आपकी मर्णि, तो एलेट्रिक एक्समिट का डिखिए, तो इस एन इण एइस्प्रेशन गंतेंनिंग भिएबल्स को वाइब रहे हुए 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 माथमाटिकल अपरेशन सुबॉख तक मेत्या है निग्टेटिकल था Simple mathematical symbols काने का फ्लार क्या है ? Plus होगा, minus होगा, या फिर गुना होगा, या Divide होगा या यह होगा, इसके राबा आप कुछ भी नहीं होगा है ना ? तो यहाँ पे plus का इस्तमाल कियें, minus का इस्तमाल कियें और एप एजांपल देख लेते हैं यहाँ पे दिख लेते हैं तो अनों के बीच में जो किसी यह मत्तब 4xy को साइंग होगा है multiply है तो आप कोई भी ऐसा लिख सकते हैं एग्जामपल जोरो ते क्याईए आप कुछ भी लिखती 1d2x plus 3y plus 8 is equal to 0 कुछ भी 5x, 7y minus 6 is equal to 0 कुछ भी लिखिए वह 0 नहीं भी जिए अगर कोई दिक्कत नहीं है वह 0 भी लिखिए आप कुछ भी लिखिए एग्जामपवाँ से कोई दिक्कत नहीं है ठीना ज्यान दिखिए है कि उसमें valuables को नहीं चाहिए और simple mathematical operation से वह क्या कहेंगे algebraic expression कहेंगे समझ आगे होगा चली आगे चलते हैं अब देखिए algebraic expression में कुछ चीज आते है coefficient, constant adjustment कहा तो उसमें क्या होता है जरह समझ देते हैं ठीक है degree आएगा उसमें पहले समझते हैं सबसे पहले आता है coefficient है ना coefficient होता क्या है उसमें algebraic expression सबसे पहले coefficient किसी भी variable का क्यों constant होता है ना the constant constant value of any variable is called coefficient जैसे मानि ये कुछ equation आशा लिखाब गान है कि two of x plus d y plus seven equation है अब उसमें बोल देंगे आप x का coefficient बताएंगे x का coefficient क्या है वे इसका coefficient तम कौन side two है ये रिख पूछ रहे है ये रिख इस तरह आप से कोई और equation ले ले लेते है मानि जी आप से कोई और equation ले ले लेते है मानि जी आप से कोई पूछ दिया कि y का coefficient को जाएगा कि y का coefficient क्या है ये वाले तम का coefficient क्या है ये वाले तम का coefficient लिकाने के लिए इस y को छोड़के जो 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 पचहा उसको लिख देए ये इसका coefficient क्या हो गया 2 x हो गया तो मतला जिसका भी coefficient पुछेगा उस चीज़को छोड़के मतलब वो x y z कुछ भी हो उसको छोड़के वागे term में उसको छोड़ देगे इस एक चीज़ को हम लोग क्या करते हैं तर्म करते हैं यह सारा का यह तर्म है यह क्या है तर्म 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 है तर जो maximum value होता है, एक equation में किसी भी variable के उपर, उसको क्या कहते हैं, हम degree of the equation कहते हैं, जैसे इस एक equation बनते हैं, 2xy plus 3z plus 1, अब भी लिएका, यहाँ वैडिवल के इस पे कुछ नहीं है, इस पे कुछ नहीं है, इस पे कुछ नहीं है, जैसे हैं 1 है, यहाँ पे कुछ नहीं है, 1 है, अब इस term को देखे एक इस तेर, तो दो variables है, और दूनों पर एक इक power है, इसका degree पावर variable पर होता है, उसकों क्या करते है, degree करते है, ठीक है, तिसरा कावर भी जो terms आगे मिलेगा, उसके रपाले में लोग परेगे, जोगी आगे दिखे लिए, इस सारे definitions को आप pause करके, वीडियो को लिख सकते है, इसे book में भी लिखा हुआ मिल दाएगा, लेकिन आपको जो अच् अब देखे, आपे types of equation परते हैं, on the basis of terms, तिक ना, types of algebraic expression on the basis of number of terms, इपना number of terms, इपना number of terms, के basis पर, algebraic expression पर हम लोग define करेंगे, ठीक है, तो दिखिए, सबसे पहले आता है, monomial, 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 मतलब the algebraic expression, expression, having single term, सिर्फ एक ही term हो, तो उसको क्या करेंगे, monomial करेंगे, जैसे, example, 4x, एक term, इसका कुछ आप भी नहीं है, 2xy, 3z, या 8, कुछ भी, एक्सेटर, यह सारा क्या हो गया, single term है, तो इसको क्या करेंगे, monomial करेंगे, ठीक है, दूसरा आता है, binomial, एक्सा ऐसा एल्जेल्ट्रिक expression, जिसमें कितना term हो, या कि दो, दो एल्जेल्ट्रिक expression, containing, two terms, two terms, जैसे, 4x plus 1, 3xy plus 3z, तो उसको क्या करेंगे, binomial करेंगे, उसको क्या आता है, trinomial, नाम जा समझने आ रहा है, tri बतलबती, the algebraic expression, containing, three terms, how many terms, three terms होगा, इसका इजापन, इसी को extend करेंगे, मने, 3xy है, plus 3z है, plus of 7, 3 terms है, कोई भी 3 terms, आपकी और छोटा लिखना है, माने जिए, 4x plus 3y plus 9, 3 terms, कुछ भी आप लिखी इस तरह करेंगे, उसको गया करते हैं, ट्राइनोमियल करते हैं, तरहर की लिखता हम, quadri-nomial, the algebraic expression, containing 4 terms, कितना terms contain करेगा, 4 terms को क्या करेंगे, quadri-nomial रहेंगे, यह से देखनेगे, 4 terms कुछ लिए रहें, 3x, 2y, z plus 6, 4 terms है, 1 है, understood है, यहाँ 4 terms है, quadri-nomial, last one इसमें, on the basics of number of terms, उसमें हम लिख पढ़ेंगे, यह सब आप एक बाद ध्यान से वीडियो को देखेगा, आगे इसमें बहुत इसका यूस बोगाटिक नाव, इसको solve करतने हैं, बहुत तरह कोश्यों में की रखे, इसलिए जो basic का वीडियो है, उसको एदम अच्छे से ध्यान से देखिएगा, देखे, polynomial, नाम सुने ही होंगे, the algebraic expression, एक्स्प्रेशन, containing, two or more than two term, दो या दो से ज्यादा terms होगा क्या करेंगे, polynomial, तो आज के लिक्चर में इतना ही ना मिलते हैं, अगले लिक्चर में दिग्रीज के बारे में पहेंगे, समझ में आ रहा होगा, मैं फिर से का रहा हूँ, पुर्याने क्लास का जो भी लिक्चर डा रहा हुगा, ऐसे मैंने अभी तक rational number और exponent power परहा दिया है, आप उसको जरूर से जाके देख लिजिए, ताकि आपको समझ में आ जाए, वीडियो में कुछ भी problem है, नहीं दिखता है, या भाई कुछ समझ में आधा ज्यादा फास्ट हो रहा है, तो कमेंट ने जरूर हों को बताई की लिखके, ताकि मैं उसे सुधार कर सकूँ, तब तक के लिए गढ़ पर ही रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वास्त रहिए, तो wins में लिखते हैं, क्यों अवीयोष इस की लिखके, जो अद्री ट्रूरी. जे विखके, झाल झाल